Hi everyone, welcome to digital GK classes. तो देखिए, UP शिक्षक भर्ती जो नया आयोग, आपको भी पता है कि इसी वजह से UPTET 2023 के जो Notification है, चाहे एग्ज़ाम है, अभी तक नहीं हो पा रहा है। तो नया आयोग के बारे में अब मैं आपको दिखाने वाली हूँ, क्योंकि आप में से बहुत से लोग जो हैं भरोसा ही नहीं करते हैं। जैसे कि कल जो है शिक्षा मंत्री के आवास के आगे जो धरना चल रहा था अड़सठ अड़सठ सौ छः हज़ार आठ सौ के लिए, जो बच्चे जो जिनको नियुक्ति पत्र नहीं मिला है, तो आप में से बहुत से लोग बोल रहे हैं अपने घर, आप तो लखनऊ में रहते नहीं, फिर भी आप लोग बोलते हो कि ये बहुत पुरानी वीडियो। जी नहीं, अगर आप न्यूज़पेपर पढ़ते हो तो आज का न्यूज़पेपर भी उठाकर देख लेना, वो सारी चीज़ें मैं आपको दिखाने वाली हूँ। UPTET 2023 का Notification, UP प्राथमिक शिक्षक भर्ती, जो शिक्षा मंत्री जो है जिनसे बात हुई है बच्चों की, है कम से कम चार या पांच बच्चों की बात हुई, तो उन्होंने क्या कहा, सारी चीज़ें मैं आपको बताने वाली हूँ। चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को प्लीज़ लाइक करें, क्योंकि यहाँ से आपको क्लासेस भी मिलेंगी, साथ में कहाँ पर कौन सी भर्ती आ रही है वो भी। अगर मैं आपको सबसे पहले दिखाना चाहूँ तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपको ही पता है कि नया आयोग ही कराएगा आप सभी का शिक्षक भर्ती परीक्षा, और इसी वजह से कहीं ना कहीं UPTET का Notification जो है उसमें देरी आ रही है। बट अगर आपने आज का न्यूज़पेपर भी पढ़ा हो तो वहाँ पर देखिए लिखा था कि उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग और माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड को खत्म करने की तैयारी है। आपको ही पता है क्यों, क्योंकि बहुत ज़्यादा धांधली होती थी, पारदर्शी तरीके से नहीं हो पाता था, इसलिए आयोग और बोर्ड ने नए सदस्यों का चयन नहीं किया जा रहा है। कहीं भी कभी भी इसे बंद करने की घोषणा हो सकती है और यहाँ के कर्मचारी व अधिकारी नए आयोग में शिफ्ट कर दिए जाएंगे। वहीं इन आयोग और बोर्ड से शिक्षक भर्ती के जो भी विज्ञापन अब तक जारी हो चुके हैं, उनकी परीक्षाएं अब नवगठित उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग कराएगा। आपने देखा इस इस जो ये न्यूज़ है, इससे आपको एक पता भी चलेगा कि आपका पेपर कब तक हो सकता है। अब देखिए, जो परीक्षाएं जो गठित होनी थी, अब वो कौन कराएगा? उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग ही कराएगा। नए आयोग के गठन तक शिक्षकों की भर्ती प्रक्रिया भी ठप रहेगी, जो कि मैंने आपको हमेशा से बोला है कि जब तक आपका नया शिक्षा सेवा चयन आयोग नहीं बन जाता है तब तक आपकी कोई भी शिक्षक भर्ती परीक्षा, देखो यहाँ पर लिखा भी है, ठप रहेगी। बेसिक, माध्यमिक, कोई भी जो भी टीचिंग एग्जाम्स होते हैं, उच्च शिक्षा संस्थान के लिए शिक्षा सेवा चयन आयोग का एक्ट 2019 में तैयार हुआ था। इसका मुख्यालय ये तो प्रयागराज में है और सात सदस्यों का चयन होगा, लेकिन तब यह अस्तित्व में नहीं था। बट अब ये धरातल पर, बट अब क्या कर रहे हैं, नए शिक्षा सेवा चयन आयोग को धरातल पर उतार उतारे जाने की तैयारी चल रही है। चूंकि तब इसे लागू करने में देरी के कारण पिछले वर्ष उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग ने असिस्टेंट प्रोफेसर के इतने पदों पर भर्ती की विज्ञापन जारी कर दिया था, क्योंकि तब तक नहीं हो पाया था। तो आप देखो, अब ये 1017 असिस्टेंट प्रोफेसर और 4163 शिक्षकों की भर्ती का विज्ञापन जारी कर दिया था। आवेदन ले, लेने के बाद यह भर्ती प्रक्रिया आगे नहीं बढ़ सकी और आयोग और चयन बोर्ड के सदस्यों का कार्यकाल पूरा हुआ, तो नए का चयन नहीं हुआ है, आपको ही पता है, इसलिए अभी भी इनका काम ठप है। जिन भर्तियों का आवेदन लिया जा चुका है उनकी परीक्षा एक जिस जो भी भर्ती परीक्षाएं जो है जिसका आवेदन ले लिया जा चुका है, बट उसका जो है वो कौन कराएगा, नया आयोग कराएगा। ठीक है, जनवरी में मुख्यमंत्री जी ने नया आयोग गठित किए जाने की घोषणा भी की थी और जल्द जो है इसको अमल में लाने का निर्देश दिया है। तो एक चीज़ इससे तय है कि जो आवेदन लिया जा चुका है या जो भी आने वाला पेपर है वो इस वजह से ठप है, इस वजह से रुका है क्योंकि नया आयोग का गठन नहीं हुआ है। जैसे ही नया आयोग का गठन होगा, इतना मान के चलो supertet का तो नहीं, बट यस UPTET आपका हंड्रेड परसेंट होगा। बट कब? जब नया आयोग बन जाएगा तब। अब देखते हैं कब बनाते हैं। और रही बात कल की, अगर मैं आपको बताना चाहूँ, जैसा कि आपको पता है कि प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर जो है काफ़ी आवास के बाहर, शिक्षा मंत्री के आवास के आगे जो अभ्यर्थी हैं काफ़ी देर तक रुके थे, शांतिपूर्ण तरीके से अपनी बातें पहुंचाएं। अच्छा, जब भी प्राथमिक शिक्षक भर्ती का नाम आता है तो आप लोग बोलते हैं ये कौन सा है? अरे भाई, ये वही है जो उनहत्तर हज़ार में से कुछ बच्चों को नहीं मिला पा, नहीं मिल पाया था। उनहत्तर हज़ार जो प्राथमिक शिक्षक भर्ती थी उसी में की, उसी में से जो 6800 सीट है उसी के लिए सारी लड़ाइयाँ चल रही हैं, सारा जंग चल रहा है। जब तक ये आपका क्लियर नहीं होगा, जब तक पिछली भर्ती क्लियर नहीं होती है, ये पिछली प्राथमिक शिक्षक भर्ती है, तब तक आगे की कोई भी भर्ती प्रक्रिया नहीं होती है। जैसे कि कल मैंने आपको वीडियो में भी दिखाया था, तो आप यहाँ पर देखिए, अभ्यर्थियों को डबल बेंच में पैरवी का मिला आश्वासन। आपको भी पता है कि वहां पर कितने लखनऊ उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में चयनित अड़सठ सौ आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों ने सोमवार को बेसिक शिक्षा, अब जो लोग कल बोल रहे थे कि बहुत पुरानी वीडियो, अगर आप न्यूज़पेपर पढ़ते होंगे तो देख लेना उठाकर, मैं आपको ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन देती हूँ, बट फिर भी आप लोग इधर उधर की चीज़ें देख कर आते हो, झूठ बोल, मुझे झूठ बना देते हो। बेसिक शिक्षा राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार संदीप सिंह का आवास घेर कर प्रदर्शन किया। अभ्यर्थी नारेबाजी करते हुए प्रतिनिधि मंडल की मुलाकात मुख्यमंत्री से कराने और न्यायालय की डबल बेंच में इसकी प्रभावी पैरवी करने की मांग पर अड़े रहे। इस दौरान पुलिस बल से उनकी नोकझोंक भी हुई। प्रदर्शन के दौरान बेसिक शिक्षा राज्य मंत्री ने अभ्यर्थियों के पांच सदस्यीय पांच सदस्यीय प्रतिनिधि मंडल से मुलाकात की। उन्होंने समस्याओं को सुना और डबल बेंच में पैरवी का आश्वासन किया। अच्छा, इन्होंने फिर उसके बाद से बच्चों को इको गार्डन भेज दिया गया था देर शाम तक। अच्छा, बोला गया है कि देखो 20 दिन तक आपके जो मामला है उस पर उस पर कार्रवाई होगी। अब ये देखना है कि 20 दिन के अंदर अगर ये ये जो पुरानी प्राथमिक शिक्षक भर्ती है उनहत्तर हज़ार वाले में से जो आरक्षित वर्ग का, अगर ये कंप्लीट हो जाता है तो कहीं ना कहीं एक भर्ती कंप्लीट प्लस bed btc का विवाद भी आने वाला, नया आयोग का गठन होने वाला, तब जाकर कहीं supertet के बारे में कोई भी चीज़ आ सकती है। अब रही बात UPTET का Notification, तो इसलिए मैंने हमेशा से बोला है कि अभी ctet का प्रिपरेशन कर लो, क्योंकि देख रहे हैं ना आप, अभी जो पहले भर्ती, जो भर्ती परीक्षा निकली थी उसका आवेदन हुआ है, बट अभी तक परीक्षा नहीं हुई है, क्योंकि ये तब क-, ये कब होगा, जब तक नया आयोग नहीं बनेगा तब तक, ठीक है। तो सारी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको दे दी है, जैसे ही कोई भी इन्फॉर्मेशन आएगी मैं आपको बताऊंगी। बट हाँ ये है कि जैसे बच्चे यूनिटी में हैं, जैसे कि इको गार्डन में बैठे हुए हैं, इक्यावन हज़ार का हलफनामा की बात हो रही थी, तो कहीं ना कहीं आपको supertet के बारे में पता चलेगा। बट अभी इस टाइम पे कुछ भी नहीं है, क्योंकि इस टाइम पे अभी एक ही मांग चल रही है, जो पुरानी भर्ती है उसको क्लियर करिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। I hope अब आपको समझ में आ गया होगा कि जो भी चीज़ें मैं आपको बताती हूँ सही बताती हूँ। न्यूज़पेपर उठाकर देख लीजिएगा वहाँ, और अगर आप लखनऊ में रहते हैं तो आपको पता चल ही जाएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching.